हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। बात करेंगे आज की वीडियो में कुछ ऐसे स्टॉक्स की जिनकी मंडे के दिन करेक्शन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं और बड़ी गिरावट हो सकती है, क्योंकि क्वार्टर टू के नंबर्स इतने अच्छे पेश नहीं किए हैं और ब्रोकरेज फर्म्स की माने तो इन स्टॉक्स में हमें बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। बट लेकिन कहीं ना कहीं देखिए, जब मार्केट करेक्ट करती है, स्टॉक्स में करेक्शन आती है, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हमेशा क्रिएट होती है, क्योंकि जब आप किसी स्टॉक को भागता हुआ देखते हैं तो आपके मन में हमेशा ही आता होगा कि काश मैं स्टॉक को उस टाइम बाय कर लेता। तो कोई टाइम बुरा नहीं होता है। स्टॉक आज पीक पे है तो करेक्शन में भी आएगा और करेक्शन में आएगा तो फिर भागेगा भी, और वही चीज इन स्टॉक्स में होती हुई देखने को मिल सकती है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। पहले स्टॉक की बात करें तो देखिए, स्टॉक की लास्ट क्लोजिंग हुई है एक सौ सत्रह रुपये चालीस पैसे पे, यानी कि पॉइंट फाइव नाइन परसेंट के आसपास की करेक्शन रही, जहां प्रीवियस क्लोजिंग थी एक सौ अट्ठारह रुपए पे। अब इस कंपनी ने अपने क्वार्टर टू के नंबर्स पेश कर दिए हैं और एनालिस्ट की राय माने तो ये स्टॉक एक सौ सत्रह रुपए से गिर के सौ रुपए के आसपास हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि क्वार्टर टू के नंबर्स इस कंपनी के काफी खराब रहे हैं। पांच दिन की बात करें तो दो परसेंट के आसपास की गिरावट जो है बीते पांच दिनों के अंदर स्टॉक में हो चुकी है। एक महीने में आप देखें तो सिक्स पॉइंट टू सेवन परसेंट ये जो लेवल्स थे ऑलमोस्ट वन थर्टी के लेवल तक स्टॉक चला गया था। छह महीने की बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट वन थर्टी वन की रेंज में जाने के बाद स्टॉक में दोबारा से करेक्शन है और इस रेंज में ऑलमोस्ट अपने इस सपोर्ट लेवल के आसपास स्टॉक आ भी चुका है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो स्टॉक हमें इस रेंज में जाता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि एक सौ पांच से एक सौ आठ रुपए की रेंज देखने को मिल रही है। बात करें अगर हम एक साल के रिटर्न्स की, एक साल में दस परसेंट के आसपास के रिटर्न्स जो है स्टॉक बनाकर दे चुका है। पांच साल की बात करें तो एक सौ पांच परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, जबकि मैक्सिमम रिटर्न्स देखें तो पंद्रह सौ नवासी प्रतिशत रिटर्न्स जो है, यानी कि पंद्रह गुना ही पैसा जो है स्टॉक ने बनाकर दिया है। छह रुपये पचानवे पैसे पे एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे कोई शेयर था। आज अगर आप देखें तो करेक्शन के बावजूद जो है काफी वॉलेटाइल जो है स्टॉक रहा है, रिटर्न्स के मामले में भी फिर भी रिटर्न्स बना कर दिए हैं। जिस स्टॉक की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है Tata Steel. Tata Steel shares fall as quarter two net loss bigger than estimate but there is a silver lining, यानी कि जहां एस्टिमेट से उनको भी बीट करती नजर आई है क्वार्टर टू के अंदर जितना लॉस एक्सपेक्टेड था उससे ज्यादा ही लॉस कंपनी ने यहाँ पे किया है। और Tata Steel के जो टारगेट प्राइस है ऑलमोस्ट एक सौ पंद्रह रुपए के आसपास तक जा सकते हैं। Tata Steel shares fell on the November two, a day after the company reported a net loss of the quarter two financial year twenty four, which was for bigger than analyst estimates. The steel giant faced a dual setback with impairment charges, restructuring provision against the UK business and declining margins in the European market. Tata Steel consolidated net loss for July-September came at rupees 6,511 crore against a net profit of rupees 1,297 crore in a year ago. यानी कि जहां पिछले साल कंपनी का नेट प्रॉफिट बारह सौ सत्तानवे करोड़ था, वहाँ अब की बार कंपनी का लॉस में चला गया प्रॉफिट की जगह 6511 करोड़ के। और रेवेन्यू भी जो है ऑलमोस्ट फेल हुआ है, almost on year basis analyst had expected a net loss of about 700 करोड़ और ऐसे में एक बड़ी गिरावट जो है हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है। लास्ट क्लोजिंग आप देख सकते हैं एक सौ सत्रह रुपए के आसपास Tata Steel की देखने को मिली है। पोर्टफोलियो को थोड़ा डिस्कस करें तो देखिए Tata Steel Limited is Asia's first integrated private steel company set up in 1907. The company has presence across the entire value chain of the steel manufacturing from mining and processing iron ore and coal to producing and distributing finished products. The company has a target to increase domestic steel making capacity to 30 million turnover per annum by 2025. तो काफी अच्छी ग्रोथ प्लान है, बट लेकिन रिटर्न्स के मामले में थोड़ा सा Tata Steel यहाँ पे निराशाजनक देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप एक लाख तैंतालीस हजार तीन सौ उनसठ करोड़, return on capital 12.6% and return on equity 7.28% की है। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का 3 से 4 हजार तक का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, साथ में स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसपे मैं डेली एक से दो डेमो कॉल देता हूँ। इस एक से दो डेमो कॉल से आप प्रॉफिट प्लस लर्निंग दोनों ही कर सकते हो। Telegram Channel का लिंक भी जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो ब्लू फोर्ज इंडस्ट्रीज लिमिटेड इस कंपनी का नाम है। दो सौ बयालीस रुपए पे स्टॉक की लास्ट क्लोजिंग देखने को मिली है। हालाँकि रिटर्न्स के मामले में काफी बढ़िया रिटर्न्स इस स्टॉक ने बनाकर दिए हैं। 12% की तेजी बीते 5 दिनों के अंदर देखने को मिली है, जबकि एक महीने की अगर बात करें तो 11% के रिटर्न्स हैं। 6 महीने में पैसा डबल, 133% के रिटर्न्स जो है बीते 6 महीने में ब्लू फोर्ज इंडस्ट्रीज ने बनाकर दिए, जबकि एक साल में अगर आप देखें तो 275% के ऑलमोस्ट 300% के रिटर्न्स एक साल में है। 5 साल में 261% और अगर आप मैक्सिमम रिटर्न्स देखेंगे तो 412% के रिटर्न्स हैं। स्टॉक ऑलमोस्ट अपने 260 के लेवल के आसपास पहुँच चुका है। तो यहाँ पे अगर इस लेवल को एक ब्रेकआउट देता है तो रडार पे रखिएगा स्टॉक को। ब्रेकआउट के बाद ही आप लोगों को स्टॉक के अंदर एंट्री लेनी है। मार्केट कैप के हिसाब से स्टॉक देखें तो ऑलमोस्ट अपने 52 वीक हाई दो सौ उनचास रुपए के आसपास पहुँच चुका है। मार्केट कैप देखें तो ढाई हजार करोड़ के आसपास का इस कंपनी का मार्केट कैप भी देखने को मिल रहा है। कंपनी के पोर्टफोलियो को अगर डिस्कस करें तो Blue Forge Industries Limited is engaged in the manufacturing of the fully furnished and semi furnished forge crankshafts and forge components. It has the capability to manufacture components conforming the new emission regulations and the new energy vehicles. Market cap दो हज़ार चार सौ तिरासी करोड़, return on capital 26.9% and return on equity की बात करें तो 21.9% के आसपास है। फेस वैल्यू स्टॉक की ऑलमोस्ट दस रुपए के आसपास की देखने को मिली, यानी कि इन फ्यूचर ये कंपनी स्प्लिट दे सकती है कभी भी जब मैं इसका मन करेगा, वन इस टू टेन के रेशियो में देने के लिए सक्षम है। बात करें अगर यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो सितंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट देखें 30 करोड़ है।
सितंबर 2020 में जहाँ कंपनी एक करोड़ के लॉस में थी, वहाँ अब धीरे धीरे कंपनी प्रॉफिटेबल होती होती 30 करोड़ तक पहुँच चुकी है ब्लू फोर्ज इंडस्ट्रीज लिमिटेड और नंबर्स के मामले में भी स्टॉक अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे रहा है। Last year compounded profit growth देखें तो 113 परसेंट, पाँच साल के हिसाब से सी थर्टी परसेंट है, थ्री साल तीन साल के हिसाब से ट्वेंटी नाइन परसेंट और लास्ट ईयर के हिसाब से टू सेवेंटी टू परसेंट के आसपास का है। रिजर्व कंपनी के पास 330 करोड़ के, कर्जा सिर्फ 71 करोड़ का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखें हम थोड़ा सा तो यहाँ पे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है 56.07 परसेंट है। एफ आई सितंबर क्वार्टर के अंदर बुलिश है, डीआई यहाँ पे थोड़ा सा निराशाजनक और पब्लिक की स्टेक भी यहाँ पे थोड़ी सी कम होती हुई देखने को मिली, यानी कि क्वार्टर टू के हिसाब से एफआई जो है वो काफी बुलिश बुलिश जो है फोर्ज ब्लू फोर्ज इंडस्ट्रीज को लेकर देखने को मिल रही है। नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो डायनाकॉन सिस्टम्स एंड सॉल्यूशंस इस कंपनी का नाम है। छह सौ अड़सठ रुपए पे लास्ट क्लोजिंग है, ऑलमोस्ट तीन परसेंट के आसपास की तेजी रही स्टॉक में। पांच दिन की बात करें तो दस परसेंट तक ये स्टॉक बीते पांच दिनों में करेक्ट हो चुका है। अगर इन लेवल्स को अगर आप देखेंगे तो 800 के लेवल से सीधा स्टॉक आ चुका है 668 के लेवल पे, ठीक है। तो मौका है स्टॉक के अंदर, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं आपको थोड़ा सा आगे चल के समझ में आ जाएगा। एक महीने में आप देखें तो 8.29 परसेंट की रिटर्न है। यहाँ पे था स्टॉक 650 के लेवल पे, ऊपर गया, फिर उसी लेवल पे आके सपोर्ट लिया और दोबारा से रिकवरी है। थोड़ा सा और पीछे जाते हैं, छह महीने में 73 परसेंट, सेवेंटी फोर परसेंट के रिटर्न है। एक साल की बात करें तो 118 परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दे चुका है। पांच साल की बात करें तो 1833 परसेंट के रिटर्न्स हैं, जबकि लिस्टिंग अगर आप देखें तो चौंतीस रुपये पचपन पैसे पे 9 नवंबर 2018 को ये स्टॉक था और अगर मैक्सिमम रिटर्न्स की तरफ जाएंगे तो पांच हजार दो सौ चवालीस परसेंट के रिटर्न्स हैं। 20 सितंबर 2000 को ये स्टॉक यहाँ पे देखिए लंबा अरसा बीता, स्टॉक ने इसी रेंज में स्ट्राइक किया और उसके बाद से प्रॉफिट एकदम से स्टॉक में काफी कमाल के इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड एक्टिविटीज ये कंपनी काम करती नजर आ रही है। मार्केट कैप 843 करोड़ का, return capital 36 percent, return equity 38 percent, face value stock की दस रुपए की है, इन फ्यूचर स्प्लिट दे सकती है। क्वार्टरली रिजल्ट्स देखें तो सितंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट रहा है 19 करोड़, जो कि ईयरली बेसिस पे इंक्रीज हुआ है, जबकि क्वार्टरली बेसिस पे 2 करोड़ के लॉस में देखने को मिला है। बात करें अगर कंपनी की बैलेंस शीट की तो रिजर्व कंपनी के पास 118 करोड़, कर्जा 66 करोड़ के आसपास का है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट 61.10 परसेंट स्टेक है, जो कि काफी हद तक इन लेवल से बढ़कर यानी कि इक्यावन परसेंट से बढ़कर 61 तक पहुंच चुका है और पब्लिक के पास उनतालीस परसेंट स्टेक है। तो स्टॉक को भी आप अपनी पोर्टफोलियो में रखना चाहें तो रख सकते हैं, क्योंकि जिन कंपनीज के अंदर कैपेबिलिटीज होती है हालांकि उनका मार्केट कैप ऑलमोस्ट कम ही होता है। जहां जितना ज्यादा मार्केट कैप होगा उतना सस्टेनेबल रिटर्न्स मिलेंगे, कम मिलेंगे, बट लेकिन धीरे धीरे करके ग्रोथ होगी। बट इनका जो मार्केट कैप कम है, माइक्रो कैप है, स्मॉल कैप कंपनीज है, उनके अंदर पोटेंशियल ज्यादा होता है, वो अच्छा पैसा आपको बनाकर दे सकती है।